नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सबका। देख रहे हैं अपना बेहद खास कार्यक्रम आयुष्मान भव। मैं हूं आपके साथ आपका AstroFriend Santosh Santoshi. बात दिनांक 4 january को पैदा हुए लोगों के लिए। 4 january को पैदा हुए लोग किस तरह से अपना पूरा साल बिताएंगे, ये जानकारी हम आपको बताएंगे। शिक्षा से लेकर के व्यापार, प्राइवेट सेक्टर, सरकारी क्षेत्र, दाम्पत्य जीवन, लव लाइफ, हेल्थ लाइफ, सब कुछ बताएंगे। तो सबसे पहले तो आप सबको जन्मदिन की बहुत सारी शुभकामनाएं, और जो लोग आज मैरिज एनिवर्सरी सेलिब्रेट कर रहे हैं, मेरी तरफ से उनको भी बहुत सारी शुभकामनाएं। चलिए सबसे पहले शुरुआत करते हैं आज पैदा हुए लोगों की शिक्षा के विषय में बताते हैं, लेकिन जानकारी यह भी कि आप आज और हमसे चंडीगढ़ में मिल सकते हैं 4 january को, अर्थात आज के दिन और हम चंडीगढ़ में हैं। इसके बाद 5 january से लगातार गाजियाबाद में रहेंगे। गाजियाबाद एनसीआर से संबंधित जुड़े लोग, दिल्ली वाले, फरीदाबाद वाले, गुड़गांव वाले, इधर लोनी आदि जो भी शहर है, मोदी नगर, मेरठ, सहारनपुर आदि से लोग आते हैं, आप सब का हम स्वागत करते हैं। दादरी से लोग आते हैं, आप सब का हम स्वागत करते हैं। बल्लभगढ़ से आते हैं, पानीपत से आते हैं, सोनीपत से आते हैं, इन सब का हम स्वागत करते हैं january महीने में। अगर आप हमसे मिलेंगे, अगर आप हमसे january में मिलेंगे तो आपको हर महीने का एक अलग उपाय हम देने जा रहे हैं, सिर्फ उनके लिए जो मिलने आएगा। तो देर मत करिए, अपॉइंटमेंट फिक्स कर लीजिए। Nine nine one zero two nine one eight five zero पर आप कॉल या व्हाट्सअप करके तुरंत अपॉइंटमेंट फिक्स कर लीजिएगा। चलिए बात करते हैं 4 january को पैदा हुए लोगों की शिक्षा के विषय में। पढ़ाई बहुत अच्छी करेंगे आप, दूर दूर तक शिक्षा में कोई रुकावट, कोई दोष नहीं है। व्यापार के बारे में बताएंगे, लेकिन शिक्षा के और महीनों के विषय में बता दें। बोर्ड का एग्ज़ाम देने वाले बच्चों के लिए अगर आप 4 january को पैदा हुए हैं और आप 10वीं या 12वीं का बोर्ड एग्ज़ाम देने जा रहे हैं, तो आपके लिए 5 से 10% का जंप सुनिश्चित किया गया है। एक शर्त है, अपने दिल की धड़कनों को थामिएगा, क्योंकि शुक्र के नक्षत्र, पूर्वा नक्षत्र में चंद्रमा है। आज प्रातःकालीन 4 january को जब सूर्योदय हुआ तो उस समय शुक्र का नक्षत्र आपको भोग और विलास की तरफ इंस्पायर करेगा। आपको उस पर नियंत्रण रखने की आवश्यकता होगी। नई जगह एडमिशन आदि के लिए परेशानी नहीं आएगी, लेकिन थोड़ा बहुत आलस्य से बचने की आवश्यकता है, जिससे आपकी तैयारी सुचारू ढंग से चलती रहे। अगस्त, अक्टूबर 2 महीने आपके लिए बहुत अनुकूल रहेंगे। व्यापार, बिजनेस में january और मार्च में रिस्क ना लीजिएगा। मई जून आपके लिए अनुकूल रहेगा। इसके बाद अगस्त अक्टूबर आते आते बड़ी परेशानियों से बाहर निकल आएंगे, मुश्किलों से बाहर निकल आएंगे।
नवंबर दिसंबर कुछ तनाव पैदा करेगा। नवंबर दिसंबर को लेकर के सजग रहने की आवश्यकता है। दिनांक 4 january को पैदा हुए लोग प्राइवेट सेक्टर में दिसंबर से पहले दो परिवर्तन देखेंगे, एक अप्रैल में और एक सितंबर में। प्राइवेट सेक्टर वाले इन दो महीनों में एकदम से जंप पाएंगे नई नौकरी का, 20 से 25% सैलरी आपकी इंक्रीज हो जाएगी। ये आपके लिए बहुत अनुकूल समय रहेगा। दिनांक 4 january को पैदा हुए लोगों के लिए सरकारी क्षेत्र में कुछ मुश्किलें आएंगी। january, मार्च, अप्रैल। अप्रैल के बाद प्रमोशन और ट्रांसफ़र दोनों की खुशखबरी आपको मिलेगी। दाम्पत्य जीवन आपके लिए पति पत्नी के सुख को वृद्धि करने वाला है। अगर आप 4 january को पैदा हुए हैं तो पति पत्नी दोनों का सुख बढ़ेगा और बहुत सकारात्मक रूप से बढ़ेगा। परिस्थितियां आपके पक्ष में रहेंगी। संतान संबंधी खुशखबरी मई और अगस्त और अक्टूबर में आ रही है। किसी तरह के विवाद में फंसे थे पति पत्नी दोनों एक दूसरे के प्रति, सौहार्दपूर्ण वातावरण अगर छिन्न भिन्न हुआ था तो उसके लिए आपको बहुत सकारात्मक पक्ष देखने को मिलेगा। शुरुआत में ही हर प्रकार का दोष खत्म होगा, लेकिन लव लाइफ के लिए अच्छी स्थिति नहीं है। लव लाइफ को लेकर के आपको बहुत सजग रहने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य आपका बहुत अच्छा रहेगा। स्वास्थ्य में बड़ी-बड़ी परेशानियों का अंत होगा। अच्छे से स्वस्थ महसूस करेंगे आप। लाभ के बड़े अवसर रहेंगे। लव लाइफ में कुछ और स्थितियां बता देते हैं। शुरुआती समय थोड़ा सा तनावपूर्ण है, लेकिन बाद में धीरे-धीरे लय पकड़ेंगे। शादी की चर्चा मार्च में, जून में, अगस्त में, नवंबर में हो सकती है। नए प्रपोजल, अगर आप सिंगल हैं तो नए प्रपोजल आपके लिए फरवरी और अप्रैल और अगस्त लेकर के आएंगे। स्वास्थ्य के मामले में घुटना आपको बहुत परेशान करने वाला है, कमर में दर्द बहुत परेशान करेगा, आंख और माइग्रेन की शिकायत भी आपको परेशान कर सकती है। क्या उपाय करना चाहिए आपके लिए? प्रयोग के तौर पर सबसे शुभ प्रयोग हम बताएंगे आपको, जो आपको जरूर करना चाहिए मेरे अनुसार। 3 बरगद के पौधे किसी पब्लिक प्लेस पे लगाना है। अगर 4 january को आपका बच्चा जन्म लिया है तो माता-पिता उसकी जगह पर पौधे लगा सकते हैं, बनियन ट्री। अगर आप 4 january को दाम्पत्य सूत्र में बंधे थे तो आपके लिए 2 कुंवारी कन्याओं की इस विवाह में मदद करना और 3 बच्चों को खाना खिलाना है आज पति पत्नी मिलकर।
मित्रों, यह प्रयोग आप जब कार्यक्रम देखें, मान लीजिए आप इसको अप्रैल मई में देखते हैं और आपको याद आता है कि अरे तो 4 january आपका बर्थडे वाला है, तब भी कर सकते हैं। करने में, प्रयोग करने, ये एक ऐसा कार्यक्रम है जो पूरे साल किया जा सकता है, देखा जा सकता है। तो फिलहाल हमें अनुमति दीजिएगा। घर बैठे टेलीफोनिक कंसल्टेंसी भी आप ले सकते हैं, उसके लिए nine nine one zero two nine one eight five zero, nine five six zero double four seven triple zero पर आप कॉल या व्हाट्सअप कर सकते हैं। फिलहाल के लिए हमें अनुमति दीजिएगा, लेकिन आप गोरखपुर, पटना, रांची, कलकत्ता, लखनऊ, मुंबई, पुणे, इन छह शहरों में हमसे मुलाकात कर सकते हैं। पाँच january से दस january हम गाज़ियाबाद में हैं, पाँच दिन लगातार। तो गाज़ियाबाद, दिल्ली एनसीआर के लोग मुलाकात कर सकते हैं nine nine one zero two nine one eight five zero पर कॉल या व्हाट्सएप करते हुए। Thank you so much आपके प्यार के लिए। Have a nice day, take care, Shri Krishna, Shri Radhe.